हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं अपना चैनल Techman Suresh. दोस्तों प्रवास 4.0 इवेंट में आइसर ने अनवील किया है अपना नया Eicher Skyline Pro 3011 K staff bus. इस वीडियो में दोस्तों आप लोग को इस बस का कुछ हाईलाइट्स, फीचर्स और इसका स्पेसिफिकेशन के बारे में बताऊंगा, इसलिए आप इस वीडियो का आखिर तक जरूर देखिए। सबसे पहले बात करते हैं इसका ओवरऑल लुक्स और डिजाइन से। इसमें आपको बड़ा सा विंडशील्ड के साथ टू वाइपर देखने को मिलता है। सेंटर में आइसर का क्रोम फिनिश में लोगो विथ बैजिंग और इसमें अभी आपको न्यू स्टाइल का इसमें लाइट्स देखने को मिलता है, जिसमें है big size halogen type headlamps, ऊपर है मल्टी फंक्शनल टर्न इंडिकेटर्स और नीचे आपको यहाँ पर फॉग लैम्प लगाने के लिए स्पेस प्रोवाइड किया गया है और उसके साथ नीचे आपको एक बड़ा सा स्टिकरिंग में इसमें आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा। इसका चेचिस डोमेक्स आर सिक्स फिफ्टी पर बना हुआ है। इंजन की बात करें तो इसमें लगा हुआ है आइसर का थ्री लीटर वाला ई फोर सेवन फोर इंजन, जिसका इंजन डिस्प्लेसमेंट है two thousand nine hundred sixty C C, जो कि मैक्सिमम ऑलमोस्ट 140 एच पी का पावर जनरेट करता है 3200 आर पी एम तक। और इसमें आपको मिलता है 400 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि 1200 से 2500 आर पी एम तक टॉर्क इसमें जनरेट करता है। इसका एवरेज माइलेज है 4 से 5 किलोमीटर पर लीटर। और इसका साइडल प्रोफाइल में आपको स्काईलाइन प्रो का क्रोम फिनिश में बैजिंग और उसके साथ यू ई टेक सिक्स का स्टिकरिंग बैजिंग इसमें आपको देखने को मिल जाता है। और साइड में आपको बॉल टाइप टर्न इंडिकेटर्स भी आप देख सकते हैं। और टायर्स की बात करें तो इसमें लगा हुआ है 17.5 इंच का टायर, जिसका साइज है two hundred thirty five by seventy five R seventeen point five tubeless tyres. Suspension की बात करें दोस्तों, इसमें सामने और पीछे आपको पैराबोलिक स्प्रिंग मिलता है और उसके साथ इसमें आपको एयर ब्रेक्स प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है लेफ्ट साइड में इसका स्पेयर व्हील, उसी के साइड में है इसका बैटरी का बॉक्स और यहाँ पर लगेज रखने के लिए भी स्पेस इसमें प्रोवाइड किया गया है। और पूरे आखिर में आपको दोनों साइड में स्काईलाइन प्रो एग्जीक्यूटिव का स्टिकरिंग बैजिंग आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसका व्हील बेस है 4900 मिलीमीटर, ग्राउंड क्लियरेंस है 185 मिलीमीटर, मिनिमम टर्निंग रेडियस है 17.3 मीटर। और इसका रियर में सेंटर में आप आइसर का क्रोम फिनिश में बैजिंग, लेफ्ट साइड में स्काईलाइन प्रो का क्रोम फिनिश में बैजिंग, राइट साइड में यू टेक सिक्स का स्टिकरिंग बैजिंग और उसके साथ सेफ्टी के लिए पीछे 5 रिवर पार्किंग सेंसर्स प्रोवाइड किया गया है। और इसमें आपको नॉर्मल स्टैंडर्ड टेल लाइट्स देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ यहाँ पर आपको इसका इमरजेंसी डोर भी देखने को मिल जाता है। और इसमें दोस्तों राइट साइड में दिया गया है इसका फ्यूल टैंक, जिसका कैपेसिटी है डीजल में 100 लीटर और आर्ट ब्लू में आपको 27 लीटर का इसमें आर्ट ब्लू टैंक देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं इसका इंटीरियर। तो दोस्तों इसका इंटीरियर का जो कलर ग्राफिक्स है वो आपको देखने में काफ़ी पसंद आएगा। दोस्तों इसका टोटल सीटिंग कैपेसिटी है 50 प्लस डी और इसका सीटिंग का लेआउट है थ्री बाई टू, इस वजह से इसका टोटल सीटिंग कैपेसिटी हो जाता है 50 प्लस डी। और सभी सीट में आपको आइसर का लोगो भी आप दे सकते हैं। सीट क्वालिटी इसमें बहुत ही अच्छा है और इसका कलर कॉम्बिनेशन भी आपको इसमें डुअल टोन कलर में प्रोवाइड किया जाता है, जिस वजह से देखने में भी आपको काफ़ी पसंद आएगा। और रात में बस में अच्छा विजिबिलिटी होने के लिए इसमें बहुत सारे एलईडी लाइट्स भी प्रोवाइड किया गया है। और दोनों साइड में आपको बहुत ही अच्छे क्वालिटी का इसमें लगेज रैक्स भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। और इसका सीट का लेग रूम को भी दोस्तों आप देख सकते हैं। सीट में आपको काफ़ी अच्छा लेग स्पेस मिलता है। सीट क्वालिटी इसमें बहुत ही अच्छा है और इस सीट भी बहुत ही कंफर्टेबल है।
और दोस्तों इमरजेंसी के लिए ड्राइवर सीट के पीछे आपको इसका फास्ट एड बॉक्स भी आप दे सकते हैं और सीट के नीचे यहाँ पर आपको फायर एक्सटिंग्विशर भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि लगभग आइसर की सभी मॉडल में आप दे सकते हैं। इसका दोस्तों ट्रांसमिशन है फाइव स्पीड, इसमें आपको मिलता है फाइव फॉरवर्ड और वन रिवर्स गियर और उसके साथ इसमें आपको आइसर की तरफ से मिलता है पावर स्टीयरिंग और उसके साथ इसमें है थ्री फ्यूल सेविंग मोड्स जैसे कि eco mode, eco plus mode और पावर मोड, जो कि आपको बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी देने में मदद करता है। उसके साथ इसमें 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जिंग पोर्ट भी आप इसमें दे सकते हैं। और दोस्तों ड्राइवर सीट भी इसमें बहुत ही कंफर्टेबल है, सीट क्वालिटी इसमें आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। सीट भी इसमें डुअल टोन कलर में आप दे सकते हैं। उसके साथ अभी आइसर की सभी बसेस में आ चुका है फायर डिटेक्टर और यहाँ पर है इसका सेंटर मिरर और उसके ऊपर आप इसका डिजिटल क्लॉक को भी दे सकते हैं। लास्ट पॉइंट है इसका प्राइसिंग। इसका अभी एक्सशोरूम प्राइस स्टार्ट हो जाता है लगभग थर्टी लाख रुपीज़ से। दोस्तों आपके हिसाब से अभी किस कंपनी का स्टाफ बस बहुत ही अच्छा है? यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपके साथ एक नए वीडियो के साथ।